एक आदमी ने एक बहुत ही खूबसूरत लड़की से शादी की. शादी के बाद दोनों की जिंदगी बहुत प्यार से गुजर रही थी. वह उसे बहुत चाहता था और उसकी खूबसूरती की हमेशा तारीफ किया करता था. लेकिन कुछ महीनों के बाद लड़की चर्मरोग से ग्रसित हो गई और धीरे धीरे उसकी खूबसूरती जाने लगी. खुद को इस तरह देख उसके मन में डर समाने लगा कि यदी वह बदसूरत हो गई तो उसका पती उससे नफरत करने लगेगा और वह उसकी नफरत बरदाशत नहीं कर पाएगी. इस बीच एक दिन पती को किसी काम से शहर से बाहर जाना पड़ा. काम कत्म कर जब वह घर वापस लौट रहा था, उसका हो गया. मैं उसने अपनी दोनों आखे खो दी. लेकिन इसके बावजूद भी उन दोनों की जिन्दगी सामान्य तरीके से आगे बढ़ती रही. समय गुजरता रहा और अपने चर्मरोग के कारण लड़की ने अपनी खूबसूर्ती पूरी तरह गवा दी. वह बदसूरत हो गई, लेकिन अंधे पती को इस बारे में कुछ भी पता नहीं था. इसलिए इसका उनके खुशाल विवाहित जीवन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा. वह उसे उसी तरह प्यार करता रहा. एक दिन उस लड़की की मौत हो गई. पती अब अकेला हो गया था. वह बहुत दुखी था. वह उस शहर को छोड़ कर जाना चाहता था. पती ने जवाब दिया. दोस्त, मैं अंधा नहीं हूँ. मैं बस अंधा होने का नाटक कर रहा था. क्योंकि यदि मेरी पतनी को पता चल जाता कि मैं उसकी बदसूर्ती देख सकता हूँ, तो यह उसे उसके रोग से ज्यादा दर्द देता. इसलिए मैंने इतने साल अंधे होने का दिखावा किया. वह बहुत अच्छी पतनी थी. मैं बस उसे खुश रखना चाहता था. खुश रहने के लिए हमें भी एक दूसरे की कमियों के प्रती आखे बंद कर लेनी चाहिए और उन कमियों को नजरनदाच कर देना चाहिए.